अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, how are you? आज हम अपनी उर्दू की book reading करेंगे। जैसा कि हमने फर्स्ट टर्म में पढ़ा था, अलिफ़ अलमारी, अलिफ़ अनार, अलिफ़ अंडा। अब हम पढ़ेंगे कि दो हरूफ को मिलाकर किस तरह से पढ़ा जाता है। अलिफ़ और अलिफ़। जब अलिफ़ के साथ अलिफ़ को मिलाते हैं तो क्या बनता है? अलिफ़ मद आ। अलिफ़ के साथ जब हम वाव को मिलाते हैं तो क्या बनता है? अलिफ़ वाव ओ। अलिफ़ छोटी ए ई। अलिफ़ बड़ी ए। आ ओ ई ए। दोबारा पढ़ेंगे हम। अलिफ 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 मद आ। अलिफ वाओ ओ। अलिफ छोटी ए ई। अलिफ बड़ी ए। आ ओ ई ए। आ ओ ई ए। आ ओ ई ए। ये आपका बुक पेज नंबर वन है। इसको आपने अच्छी तरह से याद करना है। अब हम अपनी इंग्लिश की book reading करेंगे। सो let's start. जैसा कि हमने साउंड्स किए थे इंग्लिश के, what are phonics? Phonics are the sounds of alphabets. Alphabets क्या होते हैं? ए बी सी डी सब क्या हैं? अल्फ़ाबेट्स हैं और इनको मिलाकर हम वर्ड्स बनाते हैं। अब हम देखेंगे कि इन इन वर्ड्स के साथ कौन कौन से, सॉरी, इन इन अल्फ़ाबेट्स के साथ कौन कौन से वर्ड्स बनते हैं। A says A, A sound ए। ये कैपिटल ए है और ये उसके साथ स्मॉल ए है, तो A sounds A, A aeroplane, A abacus, A apple, A arrow. दोबारा देखें, A aeroplane, A abacus, A apple and a arrow. ठीक है, दोबारा पढ़ेंगे। A sounds A, अब ये देखें, a aeroplane. This is the picture of a aeroplane. Aeroplane कहाँ है? ये देखें, यहाँ जहाँ आपको हैंड नज़र आ रहा है ये है एरोप्लेन। उसके बाद ये जो है ये है abacus. What is this? Abacus. Now look at the next table. यहाँ पर क्या है? ए एप्पल। क्या है? A apple. And this is arrow. A arrow. So read it again. A aeroplane, a abacus, a apple and a arrow. अब हम इसके बाद दूसरा पेज पढ़ेंगे। That is sound of B. B sounds B. B sounds B. B bag, B boat, B balloon and B bee. Look it again. B bag, B boat, B balloon, B bee. अब हम पिक्चर में देखेंगे कि ये चीज़ें कहाँ कहाँ हैं। B balloon. What is this? B balloon. What is this picture? B bag. What is this picture? B bee. क्या है ये? Bee. And where is the boat? This is the boat. जहाँ पर बॉय बैठा हुआ है, that is B boat. So read it again. B sounds B. B bag, B boat, B balloon and B bee. B bag, B boat, B balloon and B bee.